ये है Xiaomi का 11 Lite NE 5G device, जिसके लिए दो दिन पहले miui 14.0.5 का Update देखने को मिला। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले इसके बैटरी के बारे में कि टाइमिंग कितना लगता है चार्ज होने में, साथ साथ पिछले वाले Update से भी कंपेयर करेंगे और स्पेशली बैकअप कितना देखने को मिला है। मैंने यहाँ पर टेस्ट किया है और इस Update में आपको कई सारे नए फीचर्स भी मिलते हैं जिसका मैंने वीडियो दे दिया था। तो चलिए आज के सेटअप को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं बैटरी डिटेल। और यहाँ पर मैं यूज करने वाला हूँ इसके इन द बॉक्स आने वाला चार्जर, जो कि मैं सिर्फ और सिर्फ Charging टेस्ट के लिए बाहर निकालता हूँ, अदरवाइज सिमिलर चार्जर बहुत सारे हैं तो उन्हीं का मैं यूज करता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करिएगा। यहाँ पे बस मुझे प्लग इन करना है और Charging जो चालू हो जाएगा, क्योंकि इस लाइन वगैरह है जो दिया गया है प्लग में, ठीक है। तो ये हमने किया इसे इन और यहाँ पे हमने कर दिया स्टार्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जीरो परसेंट या वन परसेंट, क्योंकि मैंने कंप्लीट यूज कर रखा है हंड्रेड से जीरो परसेंट तक। और हर बार जैसे मैं डेली लाइफ में Charging करता हूँ ना, सेम उसी तरीके से करने वाला हूँ ताकि एक प्रॉपर आइडिया लग सके। और हर बार सिमिलर टाइप का यूजेज करता हूँ ताकि ये भी पता चले कि पिछले Update में क्या बैटरी था और अगले Update में क्या बैटरी था, क्योंकि हर बार डिफरेंट डिफरेंट टाइप का यूजेज रहेगा तो एक्यूरेट आइडिया नहीं लगेगा। बट यहाँ पे टेस्टिंग के पर्पज़ से मैं हमेशा एक ही टाइप का यूजेज है जो करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि वन परसेंट हमारा है जो शो कर रहा है। तो वेट करते हैं इसके थोड़ा पाँच छः सात आठ दस होने का, उसके बाद इसे ऑन करेंगे और फिर फुल Charging हम यहाँ पे है जो कर लेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं। तो यहाँ पे भाई चार मिनट हो चुका है और हमारा जो बैटरी है वो ग्रीन हो चुका है, यानी ट्वेल्व परसेंट। अब फिलहाल हम इसे जो ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है, ट्वेल्व परसेंट से थर्टीन परसेंट ये आ चुका है। और आप गेस करके बताओ कि आपको क्या लगता है यहाँ पे यूजेज और बैटरी वगैरह में क्या इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है या नहीं, और देखते हैं कितने लोगों का ये सच होता है। तो टाइम टू टाइम हम चेक करते चलेंगे, ठीक है। और फिलहाल जैसे कि डेली लाइफ में हम यूज करते हैं, यहाँ पे मैं वाईफाई ऑन कर रहा हूँ ताकि नोटिफिकेशन वगैरह जो कुछ भी है वो आते रहे। और यहाँ पे मैं सिम कार्ड भी डाल लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पंद्रह मिनट है जो हो चुका है कंप्लीट। और वहीं पे अगर हम बात करें अपने बैटरी की, तो यहाँ पे हमारा जो बैटरी परसेंटेज आया है वो है ट्वेंटी सेवन परसेंट। और जो लास्ट टाइम का Update था miui 14 का, उस पर मैंने जब चेक किया था तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि वीडियो मैं यहाँ पे प्ले कर रखा हूँ पिछले वाला Charging टेस्ट का, तो उसमें लगा था पंद्रह मिनट पे ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो यहाँ पे करीब दो परसेंट इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है बैटरी के अंदर। बट देखते हैं कि फाइनल रिजल्ट में क्या कुछ इंप्रूवमेंट आता है। बट फिलहाल के लिए तो अभी मैं कहूँगा छोटा सा इंप्रूवमेंट है, जो कि आगे चल के बड़ा इंप्रूवमेंट बन सकता है या फिर सब कुछ मैनेज हो सकता है, तो वो तो फाइनल में ही पता चलेगा। इसलिए लास्ट तक आप जरूर वॉच करते रहिएगा। और रही बात हीटिंग वगैरह की, हीटिंग अभी कैसा हमारा है जो चल रहा है, तो चलिए मैं वो भी आपको जो यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम अपने सरफेस की बात करते हैं तो यहाँ पे थर्टी हमें देखने को मिल जाता है। वहीं पे दूसरे फ़ोन की हम बात करें तो यहाँ पे थर्टी टू है। और इसकी बात करें जिस पे हम टेस्टिंग कर रहे हैं तो ये है थर्टी सिक्स। और अगर हम अपने चार्जर की बात करते हैं तो वो हमें देखने को मिलता है थर्टी फोर, यानी अभी सब कुछ नॉर्मल है, कोई वार्म नहीं है। बट देखते हैं टाइम के अनुसार इसमें इंप्रूवमेंट आता है या फिर नॉर्मल मैनेज रहता है। तो यहाँ पे भाई 30 मिनट कंप्लीट हो चुका है और अपने बैटरी परसेंटेज की बात करें तो वो आ चुका है हमारा 49 और पिछले टाइम जो मैंने चेक किया था उसकी अगर बात करें तो 30 मिनट में ये गया था 50 परसेंट, यानी पिछले टाइम 2 परसेंट आगे था तो इस बार 1 परसेंट थोड़ा सा पीछे है। बट देखते हैं फाइनल रिजल्ट हमें कैसा देखने को मिलता है। वहीं पर अगर हम अपने टेम्परेचर की बात कर लेते हैं तो हमें देखने को जो मिलता है टेम्परेचर नॉर्मली जो कि है 39 और फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो है 36 और अगर हम अपने चार्जर की बात करें तो वह है 34.9, यानी वही सिमिलर कूल है, कोई हीटिंग वगैरह भी देखने को नहीं मिल रही। तो यहाँ पे जो टाइमिंग हो चुकी है वो है 58 और आपको लग रहा होगा कि फुल चार्ज हो गया, बट ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो हमारा परसेंटेज गया है वो है 94 परसेंट और पिछले टाइम जब मैंने चेक किया था जो कि 57 और 52 सेकेंड वगैरह है, यानी 58 ही मान लो मिनट, उसमें गया था हमारा 92 परसेंट और इस बार हमें देखने को मिला है जो है 94। तो फिर से 2 परसेंट ये थोड़ा आगे कह सकते कि है, बट देखते हैं फाइनल रिजल्ट कितना देखने को हमें मिलता है। और बहुत सारे लोग अपने फ़ोन को 90, 85, 80 तक ही चार्ज करते हैं और उनके हिसाब से ये समझ लो तो एक तरीके से फुल चार्ज हो गया, यानी विद इन आवर्स यहाँ पे कंप्लीट चार्ज हो जाता है। बट जीरो से हंड्रेड परसेंट की हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, टेस्टिंग करने वाले हैं, तो वो पूरा चीज़ हम यहाँ पे चेक करेंगे। और पिछले वाले से जैसे मैं कंपेयर करता चल रहा हूँ ना, वो भी मैं यहाँ पे कंपेयर करूँगा। और टेम्परेचर आपने देखा ही कि भाई सब कुछ यहाँ पे नॉर्मल देखने को मिल रहा है, कोई भी हीटिंग इशू वगैरह देखने को नहीं मिला है। तो थोड़ा सा और वेट करते हैं इसके कंप्लीट चार्ज होने का। और लास्ट का जो वन परसेंट और टू परसेंट होता है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा देता है, कई बार तो भाई पंद्रह से बीस मिनट टाइम लगा देता है नाइन्टी नाइन से हंड्रेड होने में। बट देखते हैं इस बार क्या कुछ देखने को हमें मिलता है। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन है जो कम्प्लीटली चार्ज हो चुका है, जिसमें टाइम लगा है वन आवर्स फोर्टीन मिनट का और ये हो चुका है जीरो से हंड्रेड परसेंट चार्ज। वहीं पर अगर हम अपने पिछले टाइम की अगर बात करें, पिछले अपडेट की, तो उसमें जो टाइम लगा था वो है वन आवर्स थर्टीन मिनट और फिफ्टी वन सेकेंड, यानी समझ सकते हैं कि सेम एक्यूरेट टाइम लगा है जीरो से हंड्रेड परसेंट होने में, जिसमें एक दो मिनट का भी आगे पीछे में गैप देखने को नहीं मिलता। इसके अलावा बाकी अदर चीज़ों की बात करें जैसे कि हमारा बैटरी ड्रॉप और बाकी अदर चीज़ें, तो सबसे पहले नज़र डालते हैं हम बैटरी ड्रॉप के ऊपर और देखते हैं कि यहाँ पे बैटरी ड्रॉप हमें कैसा देखने को मिला, क्योंकि लास्ट टाइम तो बैटरी ड्रॉप हमें करीब करीब फोर परसेंट के आसपास का देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यह है हमारा 45 और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है हमारा 44, यानी ओनली ऑन वन परसेंट का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला, जो कि बिल्कुल ही नॉर्मल है और पहले वाले से काफ़ी इंप्रूव्ड है, क्योंकि पहले वाले में हमें फोर परसेंट का नॉर्मल कॉमन बैटरी ड्रॉप देखने को मिल रहा था और मोस्टली जितने भी miui 14 का अपडेट आए थे किसी भी डिवाइस के लिए सभी में सेम ड्रॉप था, बट यहाँ पे ये इंप्रूव्ड हुआ है। अनदर डे का देखे तो यहाँ पे आप देखो सेवन परसेंट है और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है हमारा सिक्स परसेंट, यानी बैटरी चार्ज हो या बिल्कुल ही लो हो फिर भी सेम वन परसेंट का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
और अभी इसकी और टेस्टिंग होने वाली है जब मैं फाइनल फुल रिव्यू दूंगा उसमें भी, कि देखते हैं कि लॉन्ग यूजेज के बाद किस तरीके से हमें देखने को मिलता है। बट फिलहाल के टाइम पे अभी काफ़ी सही बैटरी ड्रॉप देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले टाइम का बैटरी ड्रॉप जो कि 4% है, मैंने वीडियो दिया था उसी का मैं यहाँ पे प्ले कर करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको आइडिया लग सके प्रीवियस और अभी वाले के बीच के अंदर। वहीं पे अब हम बात करते हैं इसके बूट टाइमिंग का कि बूट टाइम में हमें कितना टाइम यहाँ पे देखने को मिलता है। तो फिलहाल मैं इसे ऑफ कर देता हूँ और टाइमिंग को कर देता हूँ रीसेट। और हाँ, ये है जो वन आवर्स टू मिनट के अंदर है जो हमारा नाइन्टी नाइन हो गया था, उसके बाद इसने भाई हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करने में करीब करीब टेन से ट्वेल्व मिनट का टाइम लगाया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। तो फिलहाल मैंने इसे कर दिया रीसेट और यहाँ पे मैं करता हूँ इसे प्लग आउट। अब यहाँ पे जैसे मैं प्रेस करूँगा वाइब्रेट करेगा, अपने है जो यहाँ पे स्टॉप वॉच को शुरू कर देंगे ताकि आइडिया लगे कितना टाइम ये ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी वन सेकेंड का बूट टाइम लगा है, जो कि पिछले टाइम भी हमें सेम देखने को मिला था। तो यहाँ पे कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है बूट टाइमिंग के अंदर। वहीं पे अगर हम बात करें कि पिछले के पिछले Update में Charging टाइम हमें क्या देखने को मिला था, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो वन आवर्स थ्री मिनट का है जीरो से हंड्रेड परसेंट। लेकिन जो, जो लास्ट Update था उसमें थोड़ा सा इंप्रूव हुआ था टाइमिंग, और इस बार भी थोड़ा सा वही इंप्रूव यानी डिले देखने को मिला है। लेकिन फिर भी हम कहें यहाँ पे सही है और बैटरी के अंदर इंप्रूवमेंट तो मुझे देखने को मिला और वो चीज़ मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ठीक है। लास्ट टाइम मैंने हैवी यूजेज आपको करके दिखाया था, बट आज के टाइम पे भाई हैवी यूज करने में डर भी लगता है, गर्मी का टाइम कहीं फ़ोन के बैंड ना बच जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे लाइट यूजेज किया है। और जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग मुझे देखने को मिला है ना, वो है ट्वेल्व आवर्स फिफ्टीन मिनट का कंटिन्यू यूजेज पे, बिल्कुल ही लाइटर है। और ये मुझे लगता है कि भाई पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड है, क्योंकि यहाँ पे आप डिफॉल्ट सेटिंग से चेक कर पाना इम्पॉसिबल है, क्योंकि Xiaomi ने सभी अपने स्मार्टफोन के अंदर जिनको OTA Update मिल रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर है जो रिमूव कर दिया है। और इससे रिलेटेड मैंने कुछ टाइम पहले आपको वीडियो भी दिया था। तो यहाँ पे अब आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिलता ही नहीं है, जिससे आप आइडिया नहीं लगा पाओगे। साथ ही साथ अगर आप डिजिटल वेलबींग की हेल्प लेना चाहोगे ना, तो ये भी अब प्रॉपर काम नहीं करता है, कुछ रिकॉर्ड ही ये शो नहीं करता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखो ओनली ऑन टू आवर्स का यूजेज दिखा रहा है, यहाँ पे वन आवर्स का दिखा रहा है और यहाँ पे फिफ्टीन मिनट का, यानी ये भी जो प्रॉपर रिकॉर्ड है जो एक्सेस नहीं कर पाता। तो मैं यहाँ पे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज कर रहा हूँ जो कि है स्क्रीन टाइम, जो कि आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा। और मैंने यहाँ पे सेम ट्राई किया जो कि एक्वा बैटरी का, ताकि इसमें भी हमें आइडिया लग सके कि स्क्रीन ऑन टाइमिंग क्या है। तो ये भी प्रॉपर रिकॉर्ड नहीं कर पाया। और साथ साथ ये है जो हमारा बैटरी गुरु, इसमें भी दिक्कतें आई मुझे स्क्रीन ऑन टाइमिंग चेक करने के लिए। कुछ टाइम पे सही था, उसके बाद ये बिगड़ गया। रीजन ये है कि जब भी आप इन्हें रिसेंट पे डालते हो ना, चाहे आप लॉक ही क्यों ना कर दो, कुछ टाइम के बाद ये है जो रिकॉर्ड एक्सेस करना बंद कर देते हैं, बिल्कुल स्लीप मोड में चले जाते हैं, ऑटो रन वगैरह सब कुछ मैंने दे रखा है फिर भी। लेकिन एक इकलौता जो कि स्क्रीन टाइम ऐप है जो कि हमारे स्टेटस बार में लगा रहता है और जिसकी वजह से हमारा जो इसका रिकॉर्ड एक्सेस हो पाता है, इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि बैटरी इंप्रूव्ड है। लेकिन वहीं पे हैवी यूजेज की बात करें तो लास्ट टाइम जो मैंने हैवी यूजेज किया था लास्ट के लास्ट, जिसमें देखने को मिला था टू आवर्स फिफ्टी नाइन मिनट का, जो कि हमारा स्क्रीन ऑन टाइमिंग काफ़ी कम था। और जो लास्ट Update आया था उसमें टू आवर्स ट्वेंटी थ्री यानी आधे घंटे का इंप्रूवमेंट आया था। और इस बार मैंने लाइटर यूज किया है तो पूरा आइडिया नहीं लग रहा है, बट बेसिक जिस तरीके से मैं यूज करता हूँ उसके हिसाब से मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी इंप्रूव्ड हुआ है।
बट फाइनल रिव्यू में मैं फिर से इसका एक हैवी टेस्टिंग करने की कोशिश करूंगा और आपको आइडिया दूंगा पूरा फाइनल वीडियो में कि भाई बैटरी इंप्रूव हुआ या नहीं। फिर भी यहाँ पे स्टैंड बाई में इंप्रूवमेंट है, बाकी चीज़ों में इंप्रूवमेंट है, जिसकी वजह से कह सकते हैं कि आपको एक्चुअली में इंप्रूवमेंट दिखाई देने वाला है। बट आप कमेंट करके बताना कि क्या आपको ये Update मिला या नहीं, और मिला तो किस तरीके से आपके फ़ोन के अंदर काम कर रहा है और क्या आपको कुछ कमियाँ देखने को मिले या इंप्रूवमेंट देखने को मिला, आपका क्या होगा ओपिनियन इस 14.0.5 के बारे में कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.